बहुत टाइम हो गया था, हमने मैगी नहीं खाया था तो सोचे चलो आज बना ही लेते हैं। फिर हमने ये मटर, टमाटर, प्याज, धनिया पत्ती, हरा मिर्च और लहसुन ले लिया। उसके बाद पैन को गरम करके एक बड़ा चम्मच घी डाल दिए। फिर ये कटे हुए प्याज, हरा मिर्च, लहसुन सब डाल के इसे भून लिए हैं चला चला कर। साथ में हरा मटर भी डाल दिए और इसे भी भून लिए। अब मैंने इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा किचन किंग मसाला डाल दिया और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया। नमक का यूज़ हम कम ही करेंगे क्योंकि मैगी का जो मसाला मिलता है उसमें भी नमक रहता है। फिर इसे चलाकर मसालों को थोड़ा सा भुन लिए। उसके बाद लास्ट में हम टमाटर डाल दिए और उसे भी पका लिए दो मिनट तक। और ये जो मैगी के साथ मसाला मिलता है ना, उसे भी डालकर साथ में भुन लिए। अच्छा इसे भुनने से ना टेस्ट अच्छा आ जाता है और पानी के साथ डायरेक्ट डालने से टेस्ट नहीं आता है सही से। फिर क्या, अब बस पानी ही डालना था तो पानी डाल दिए इसे। चलाकर अच्छे से मिक्स कर लिए और इसे बॉयल होने के लिए छोड़ दिए। इसके बाद हम इसमें मैगी को डाल दिए और इसे मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ दिए। इसे हम तोड़ तोड़ कर डालेंगे तो ये अब बहुत ही आसानी से पक जाता है। ये देखिए मैगी हमारी पक चुकी है, पानी भी इसका पूरा जल गया है। अब मैं इसमें कटा हुआ हरा धनिया डाल दूँगी, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है तो इसे स्किप ना करें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे मैगी में। इसके बाद हम इसमें चीज़ डालेंगे, इसके चारों तरफ़ ये देखिए चीज़ डाल दिए और इसे कवर करके एक मिनट के लिए पका लेंगे, जिससे कि चीज़ हमारा मेल्ट हो जाए। अब ये मैगी हमारा रेडी है सर्व के लिए, टेस्ट में बहुत ही अच्छा है, एक बार ज़रूर ट्राई करें।